प्रयागराज में शुक्रवार की शाम raju pal हत्याकांड के गवाह umesh Pal और उनके गनर की बेखौफ बदमाशों ने बम और गोली मारकर के हत्या कर दी। इस घटना के बाद से ही प्रदेश की राजनीति में भूचाल आ गया है। सदन से लेकर के सड़क तक प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर के सवाल खड़ा किया जा रहा है। इसी बीच बसपा सुप्रीमो मायावती ने भी ट्वीट कर सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि प्रयागराज में raju pal हत्याकांड के मुख्य गवाह अधिवक्ता umesh Pal और उनके गनर की दिन दहाड़े हत्या अति दुखद व अति निंदनीय है। यह घटना यूपी सरकार के कानून व्यवस्था के दावों की पोल खोलती है। सरकार मामले को गंभीरता से लेते हुए इसकी उच्च स्तरीय जांच करा करके दोषियों को सख्त सजा दिलाए। जिस तरह से सरेआम umesh Pal की हत्या की गई, इस मंजर ने 25 जनवरी 2005 की याद दिला दी है। इसी जीटी रोड पर बीएसपी के तत्कालीन विधायक raju pal की सरेआम गोलियों से भून करके हत्या कर दी गई थी। उसी तरह का मंजर 18 साल के बाद उसी जगह से करीब 400 मीटर की दूरी पर दिखाई दिया है, जिसमें raju pal हत्याकांड की गवाह की गोली मार करके हत्या कर दी गई। प्रयागराज के धूमनगंज इलाके के लोगों को umesh Pal की हत्या के बाद साल 2005 के हत्याकांड का भी मंजर पूरी तरीके से याद आ गया है। हालांकि तब की कानून व्यवस्था पूरी तरीके से फेल मानी जाती थी, लेकिन 18 साल के बाद परिस्थितियां बदल गई हैं और कानून व्यवस्था को लेकर के सरकार अब दम भरती है। लेकिन बीच सड़क पर हुई इस हत्या के बाद प्रदेश की कानून व्यवस्था पर भी बड़ा सवाल उठने लगा है।